दोस्तो एक्जाम डेट आ चुकी है एलपी की 25 नवंबर से 29 नवंबर तक एक्जाम चलेंगे मुश्किल से आज जब मैं वीडियो बना रहा हूं तो आठ तारीक है ठीक है तो मुश्किल से एक महिना प्लस 10-15 दिन याने की लगबग 40-45 दिन है जिसमें की लाश्ट के 2-3 दि मतलब अब तो एक प्रमोशन हो गया और ना मैं भी एक एलपी हूं सीडिसी बात है ठीक है तो मैं आपको बताऊंगा कि अपने एक्सपिरियंस से अपने परसनल और जो मेरे दोस्त लोग थे उनके एक्सपिरियंस से ठीक है एक्जाम पैटन समझ लीजें 20 नंबर की मैत की और दस नंबर की जी आएगी 75 सवाल होंगे टोटल और 60 मिर्ट होगी यानि कि आपकी स्पीड बढ़ी इंपोर्टेंट होगी उस समय ना की एक्क्यूरेसी तो होगी होगी पर एक्क्यूरेसी से ज्याद है यहाँ पर स्पीड का खेल है वन थाड़ की निगेटिव मार्क पढ़ना और शाम को 3-4 घंटे पढ़ना इतना तो पढ़ना ही पढ़ना दिन में आप फ्री है सो सकते हैं कुछ और भी कर सकते हैं ठीक है और अब यहाँ पर हम दो तरह की बच्चों की बात करेंगे कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो वीडियो देख रहे हैं जिनोंने अभी घूमते वगयरा है तो अभी मत करिएगा क्योंकि और बहुत जादा उल्टा सीधा मत खाईएगा क्योंकि अगर इस बीच में आप क्योंकि अभी मौसम भी बदल ला है तो अगर आप बिमार पढ़ते हैं या फिर आपके कोई चोट वगयरा लग जाती तो बड़ी ही समस्य जाएगी तैयारी सब बिगड़ जाएगी तो सेफ रहना सबसे पहले उन बच्चों की बात कर लेते हैं जिन्होंने की तैयारी नहीं की यानि कि अभी वह जीरो बटा सन्नाटा के आसपास हैं और अभी आपको तैयारी शुरू करनी है बस आप यह सोच रहें कि कैसे मुझे पता चल जाए कि लाश्ट के 30-40 दिन में मैं कैसे अपनी तैयारी करके जादर से जादर नमबर लिया हूं समझ लीजिए अब आपके सवाल का जवाब आ रहा है सबसे पहले तो जीए को भूल जाईए क्योंकि जीए सरफ 10 नमबर की है ठीक है आपको फोकस किस पर करना है आ आपकी बन गए टोटल तीन दो पांच कॉपी ठीक है आप मैंने आपको बता दिया कि अब आपका जो दिमाग में है वह बात सैट हो जानी चाहिए कि मुझे डेली साथ गंटे पढ़ना है तीन-चार गंटे सुबह और तीन-चार गंटे शाम को हर कॉपी के पहले पनने पर आपका शिलेबस लिखा होना चाहिए अब आप कहेंगे यार शिलेबस कहां से निकाले ये निकाले बता देता हूं मैं यह देखर अब से लिखली लिए टिक अठारा चेप्टर तक यहां पर है वीडियो को पाउस कीज़ेगा और लिखली जगा इस्क्रींशॉट के चक्रम पड़ा समझो कुछ नहीं होना उसका भाई यह तेही सेप्टर है आगे हलाकि परसंटेज भी लिखी हुए यह बताते हो कि कौन सा चेप्टर ज्यादा उसके उपर वीडियो बना रखी यह जो उसी का डेटा है जिसमें आपको पता चलेगा कि किस चेप्टर का कौन सा टाइप भी इंपॉर्टेंट है आप चाहें तो पुरानी वीडियो मेरी देख के जो इंपॉर्टेंट टाइप है उनको बिल्कुल कंप्लीट कर सकते हैं फिर देख लीजिए वीडियो को स्लो कर लीजेगा पॉस कर लीजेगा और बच्ची वह चेप्टर से रहे हैं कि अधिक है कि देख लिया है चलिए अब अपने टॉपिक पर वापिस आ जाते हैं कि आपने क्या करी कॉपी बना ली है उनके पहले पढ़ने पर सिलिबस लिख साइंस के लिए किजिए मैं भी बताता हूं आपको यूट्यूब से टॉपिक पढ़िए और बुक से कोशन आंसर करिए यही हो सकता है और सबसे बेस्ट तरीका यही है अभी मैं आपको समझाता हूं कहां तक पहुच गए हमने अपनी कॉपी बना ली हमने उसके पहले पढ के कोशन पेपर इसमें क्या मिलेगा यहारा पेपर देने जा रहे हैं और आपको पता ही नहीं पर आता कैसे तो फाइदा किया ढूंड जाएक है इसमें detail पेपर चला पेचल सवाल करने एक पहलेएग पढ़ना ले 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 वाइट न हो गए अब आपको अपनी आंसर की से आपर मैच कर लेने अपने आंसर जब सब मैच कर लोगे तो आप आपको चाहिए में ली तीन बुक जीए की मैंने बतारा रहा हूं पहली है रीजनिंग की दोस्त इस समय के साब से समय होता तो मैं बताता रीजनिंग की बुक साइंस की बूक और अगली है मैज की बूक ठीक है समय वही कुछ है आज तक TCS में आए हुए सारे सवाल है तो इन्होंने निमेरिकल को अलग से कवर किया हुआ है साथ इसमें आपका कम्पूर्टर भी कवर हो जाएगा कम्पूर्टर के इंपॉर्टन चेप्टर जीए के लिए जीए में एक तहीका क्या है आपको थोड़ा बहुत आता आपने बुक के खोली और पहला चेप्टर खोला मैद का और करने लग गए रेंडम कोशन कर रहे हैं पहला पाच वा शात वा नवा ऐसी चारपाच चारपाच कोशन करते गा है और आपको लगा कि चेप्टर में कर सकता हूं 15-20 सवाल करने है अगर आपको कोई चेप्टर लगता है कि यार यह नहीं हो पा रहा मुझे यह आता नहीं है मुझे इसके फॉर्मुले नहीं आते मुझे इसको कॉंसेप्ट नहीं आता तो उस टॉपिक को यूट्यूब से पढ़ लीजे अगर आपने कोचिंग लगा रहा है तो अच्छी चीज़ा कोचिंग से पढ़ लीजे वो तो असले बस कंप्लेट कराएंगे अगर आपने यूट्यूब से पढ़कर उसके कोशनांसर लगा रहे हैं शाम को उसी के ही फिर से कोशनांसर करने हैं यानि एक दिन में एक चैप्टर से ज़्यादा आपको नहीं करना है आपको एक ही चैप्टर करना है पर उसको अच्छे से करना है 15-20 सवाल आप सुबह सुबह जब उसमें वही सब सवाल है जो रेलवे में और रेलवे में कोशन वही जायता रिपीट होते हैं नए कोशन बनाने का इत्ति समय नहीं लेते हैं वो के नए बनाए अरे सोचते पुरानी उठाके देदो है ना सवाल तो सवाल है तो इसलिए मैं कह रहा हूं बुक से पढ़ोगे स्स्य दिन में 35 दिन कल लेतें 30 दिन क्यों बता रहा हूं क्योंकि कि आपको 300 क就 300 दिन नहीं पढ़ना है आपको पढ़ना है सरक च्छे दिन सपोस कीजिये आपने मंडे से पढ़ाई शुरू करेगे तो मंडे से सेटरड़ी तक पढ़ना है आपको पर शाधवे दिन यानि संडे के दिन नई चीज नहीं पढ़नी है अब तक कॉपी में जो पुराना लिखा है उसी को रिवाइस करना है क्योंकि आपके सामने साइंस भी है फिजिक्स केमिस्ट्री बायों में बार बार रिवीजन मांगेगा उसमें फॉर्मूले होंगे उसमें यूनिट्स लगाने और शाम को इसी चैप्टर के फिर से कोशन आंसर ही लगाने ठीक है इससे ज्यादा से ज्यादा सवाल होंगे और एक दिन में एक चैप्टर 25 चैप्टर मैक्सिमम हैं किसी भी सब्जेक्ट में 25 दिन में आपका सिलेवस कंप्लीट होगा बचे अभी भी 5-6 दिन 5-6 दिन में से क्या करेंगे हम कंटिन्यू 25 दिन नहीं पढ़ेंगे 6 दिन पढ़ा ही करेंगे 7 दिन अगला कोई टॉपिक नहीं पढ़ेंगे 6 दिन का जो कॉपी में लिखा हुआ वो रिवाइस करेंगे इस तरह से 30-31 दिन में आपका सिलेवस कंप्लीट सिलेवस कंप्लीट हो दो तीन minimum क्योंकि एक जो previous year को question है वो कितने का बैठेगा एक घंटे का बैठेगा तो अगर आप तीन भी question paper लगाते हो तो समझ लीजे चार घंटे लग जाएंगे क्योंकि पहले question paper solve करोगे फिर उसके answer की से match करोगे तो आप देखोगे कि तीन paper में चार घंटे लग जाएंग वरना क्या होगा जो बच्चे बिना practice करके जाएंगे guarantee से ले लो वो paper देखे आएंगे और यह रोते घूमेंगे कि अरे यार मेरे चार question चूट गए मेरे पाच question चूट गए आपको नहीं छोड़ने है कैसे नहीं छोड़ने है क्योंकि आपको पहले सी practice करनी है कैसे practice करनी है तीस दिन में syllabus complete वो भी बीच बीच में revision के साथ last के 10 दिन में सुबह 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 सुर्फ सुर्फ syllabus को revise math हो गया reasoning हो गया और science हो गई science बहुत नमबर लेकर जाएगी physics के numerical भी करने हैं आपको इस बीच में और शाम को शाम को सुर्फ और सुर्फ लाश्ट के 10 दिनों में क्या करना है आपको previous year के questions की practice करनी है साथ मिनट के अंदर timer लगा के timer बजना नी चाहिए उससे पहले आपके 75 सवाल हो जाने चाहिए और इस बीच में अगर कोई सवाल छूट गए है या कठिल लग रहे है तो वापिस से उन पर जाकर उनको कोशिश कर लेनी चाहिए आपका जो paper है अगर मैं बताऊं आपको तो जीए के 10 सवाल है न जीए के 10 सवाल मुश्किल से 2-3 मिनट लेंगे तो आपके पास ऐसा नहीं है कि समय कम ज्यादा बच्च बहुत ज्यादा कम है ना बहुत ज्यादा कम नहीं है अगर आप 20 मिनट में 20 सवाल 25 मिनट में 25 सवाल करते हो तो 20,25,45,50 और 55 आपके पास देख पांच मिनट बचेंगे आप जैसे मैं कहा हूँ आप ऐसी प्रेक्टेस करते जाओ इससे आपकी स्पीड बढ़ेगी अब आते हैं उन बच्चों के पास जिन्हों ने अपना सिलवस कंप्लेट कर लिया तो दोस्त आप लगभग अपना 60-70% काम पूरा कर चुके हो अब यो को अटेम्ट करिए जैसे कि वो दूसरे वाले बच्चे लाश्ट के 10 दिन में कर रहे हैं आप ये काम 40 के 40 दिन करते रहिए करते रहिए करते रहिए करते रहिए करते रहिए सुबह को चेप्टर से पढ़ा सुबह को आपने रिवीजन किया क्योंकि आप तो पहले से पढ़ कि मैं इस chapter में अटक रहा हूं तो आप उस पर work तो कर सकते हैं अगर आपको पता ही नहीं मैं कहां अटक रहा हूं तो आप उस पर work कैसे करेंगे ठीक है तो आप math, reasoning, physics, chemistry, bio सबका रोज एक chapter पढ़ें या नि revise करें और शाम को उसके question answer के practice करें इसके अलावा cbt1 के अलावा आप चाहें तो इन वीडियो पर नजर मार सकते हैं जिससे कि आपका थोड़ा बहुत जीए का portion बढ़ जाए वरना जीए में बहुत बड़ा syllabus है और नंबर स्रिफ 10 है उस 10 नंबर में भी 2-3 नंबर की computer आ जाएगी और 2-3 नंबर के ऐसे हलुआ सवाल आ जाएंगे जो मेरे जैसा जीए में 0 बटा सननाटा होने के बाद भी शायद कर ले शायद मेरा को पका नहीं पता हो सकता है मेरे को 10 के 10 ना आते हूं ठीक है फिजिक्स की बात करें तो फिजिक्स की numerical पर जो दोस्त जरूर धियान दे लीजिएगा जो science है जो science mainly जो railway में science आती है वो physics में daily life facts आत हैं दोस्त एसेप्शंस एसेप्शंस आते हैं जादा से जादा और जो chemist bio होती है बायो से basic सवाल आते हैं जैसे cell के बारे में पढ़ा अब cell के बारे में कई सारे सवाल पढ़े पर cell में कुछ सवाल basic होंगे जैसे powerhouse of cell तो ऐसे सवाल repeat हो जाते है ठीक है तो यह concept रहता है science क इंदर और science यहाँ पर एक scoring subject है इसको गलती मत करना आप जिसकी math reasoning science अच्छी है वो ALP पूरा निकाल के ले जाएगा selection तक 40 दिन तक ऐसा करते रहे CBT1 आपका बहुत राम से निकल जाएगा आप देखेगा आप cut off के बहुत उपर बैठ रहे होंगे कोई समस्य वाली बात नह देखा देता हूं ठीक है math में जिससे कि अगर किसी ने नहीं देखा हो सई से तो दुवारा देख लें math में कौन से chapter ज्यादा important है यह भी मैंने बता रहा है इसका फाइदा क्या होगा इसका फाइदा यह होगा सपोज आपके पास आप यह वीडियो लाश्ट के 10 दिन बचे मैं तो ही देख रहा है आप कारो मुझे तो 10 दिन में तैयारी करनी है तो फिर आप उन सब्जेक्ट उन chapters को चूज करिए जिनके आगे ज्यादा percentage लिखिए सपोज mixture allocation के आगे सरफ एक percent लिखा आप छोड़ सकते एक बार को डिस्काउंट के आगे एक percent लिखा छोड़ सकते कम आते हैं सवाल इससे ठीक है इस पर जिनके आगे ज्यादा लिखा है आठ percent लिखा है मेंसुरेशन में तो इन पर आपको जरूर दियान देना है सेम के इस reason में sorry reasoning में revision के रहा हूँ reasoning में analog similarity 9% कैसे छोड़ देंगे आप इसको पर हाँ schedule date time and date वाला है एक percent सवाल छोड़ दो यार अगर आपके पास समय कम है तो पर अगर अभी आपके पास 30-40 दिन बचे हैं तो जैसे मैं कहा रहा हूँ उससे करिए 25 chapter हैं आपके 30 दिन के अंदर अं helpful होने वाली होगी एलपी के क्योंकि exam आने वाला है और भी subject के आने और और भी exam आने वाले हैं आप तैयारी में जुड़ जाईए तैयारी नहीं करी तो जैसे मैंने बताया उसको थोड़ा सा follow up करीजे और जो भी सवाल हो आपके आप comment में बेज़े पूछिए मुझे समय मि आएगा तो भाई मैं पक्का पक्का reply करूँगा ठीक है चलिए इस वीडियो को एड़ करते हैं बुक के लिंक आपको description में मिल जाएंगे आप चाहिए तो pinnacle publication को और वैसे भी search करके ले सकते हैं